हेलो दोस्तों, मेरे चैनल U and A पे आपका बहुत बहुत इस्तकबाल। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि फ़ाजिल किया हुआ स्टूडेंट अगर डॉक्टर बनना चाहता है तो वह कौन सा कोर्स करे। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिए। मान लीजिए कोई ऐसा फ़ाजिल किया हुआ स्टूडेंट है जो B.U.M.S में एडमिशन लेना चाहता है तो उसे सबसे पहले प्री तिब का कोर्स करना पड़ता है। अगर आप फ़ाजिल किए हुए हैं तो डॉक्टर या हकीम बनने के लिए B.U.M.S का कोर्स करना पड़ता है। B.U.M.S एक बैचलर डिग्री है जिसका फुल फॉर्म होता है bachelor of Unani medicine and surgery. इसे अरबिक में कामिल तिब व ज़राहत कहते हैं। यह साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है। प्री तिब एक साल का कोर्स होता है जो कि IMCC amendment regulation 2013 के अकॉर्डिंग कि प्री तिब किया हुआ स्टूडेंट किसी भी यूनानी मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन ले सकता है। प्री तिब में एडमिशन लेने के लिए जो एलिजिबिलिटी होती है, मतलब क्या क्या चाहिए, तो स्टूडेंट की जो एज होनी चाहिए 16 साल से कम नहीं होना चाहिए, 16 साल से कम नहीं होना चाहिए। और स्टूडेंट फाजिल जो किया हो ऐसे मदरसा से किया हो जो कि CCIM से Approved हो। 27 ऐसे मदरसा हैं जो फाजिल कराते हैं और CCIM से Approved हैं। इन मदरसाज के जो लिंक है उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपने प्री तिब कंप्लीट कर लिया है, प्री तिब का कोर्स एक साल का कोर्स कंप्लीट कर लिए हैं। अब आप जाके किसी भी unani मेडिकल कॉलेज जो कि under graduate Unani medical college होते हैं वहाँ पे जाके आप B.U.M.S में एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि IMCC amendment regulation 2013 के अकॉर्डिंग हर यूनानी मेडिकल कॉलेज में 10 सीट उन स्टूडेंट के लिए जो प्री तिब किए हुए हैं उनके लिए रिज़र्व होती हैं और इसमें NEET का एग्ज़ाम देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है फ़िलहाल के लिए अभी के हिसाब से। और इंडिया में कुछ ही ऐसे यूनानी मेडिकल कॉलेज हैं जो कि ये यूनानी प्री तिब कोर्स कराते हैं। प्री तिब कोर्स इसमें एडमिशन लेने के लिए कुछ कॉलेज जो हैं टेस्ट कराते हैं और कुछ कॉलेज डायरेक्टली एडमिशन ले लेते हैं। कुछ ऐसे कॉलेज हैं जिनके नाम मैं आपको बता दे रहा हूं जो कि टेस्ट के द्वारा एडमिशन प्री तिब में लेते हैं, जैसे Aligarh muslim university जो कि यूपी में है, Jamia Hamdard Delhi, government Tibbia college and hospital Patna Bihar, Salfia Unani medical college Darbhanga Bihar. इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। आज के टॉपिक में बस इतना ही। ऐसी ही USM यानी कि unani system of medicine से रिलेटेड जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े रहें और दुनिया में USM और, और आयुर्वेदा का परचम लहराने के लिए अपने नॉलेज को बढ़ाते रहें और अपने पेशेंट को बेहतरीन ट्रीटमेंट दें, क्योंकि मसीहुल मुल्क हकीम अजमल खान का सपना था कि USM और आयुर्वेदिक मेडिसिन सिस्टम का बोलबाला पूरे दुनिया में हो। Thank you for watching. अपना और अपनों का ख्याल रखें।
खुदा हाफिज़, सब बखैर।